हेलो दोस्तों वेल्कम बैक यूट्यूब चैनल तो जैसा कि आप सभी साथी मेरे साथ बने हुए हैं तो आप सबको पता होगा हम यह बात कर रहे हैं यू पीट पलसी पीटी एक्जाम के बारे में तो इसका कंप्लीट करा रही हूं जो साथी बने हैं सबको पता है कि हम कहां मैंने से स्टार्ट किया आपका हिस्ट्री से इसका स्लेवस है जो भाई बेन नहीं है वह यहां पर देख लिया आप तो हमने यहां पर भारती इतिहास के लगबाग दो थी टौपिक क्लियर कर दी हैं बाकी के टौपिक को देखते हैं अबी बीच में रक्षावंदन आ गया साथ ही में मौर बंस असोख संब्राट के बारे में भी यहां तक हम पढ़ चुके थे अब हमारा नेक्स टॉपे हो जाएगा गुप्त बंस तो चलिए हम सुरू करते हैं इस नई वीडियो को गुप्त बंस से तो चैप्टर आपका शिक्स हो जाएगा गुप्त बंस इसमें में ऍौनधिन से चलिए तो रहे हैं में हमारा संब्रगब्त ऑच चंद्रगब्त बंस नेकिन क्यों हमारा जानते हैं प्रश्नाल ने को लेकर कोई ने हैं तो देखते हैं यहां पर इस लेकाते पंट लेकर पंट कर ये आपके लिए सब्सक्राइब सकते हैं कि मैं फिरी ऩौ्सन को आई गुप्त को शानों के साम्मार्ष का साउऩ छेट है क्या थे एक शवारों के सामन्त थे गुपत सम्राज का उदयत तीसरी सथी के अंत में प्रियाग & को परभाति के प्रभावती गुप्त के पुना इस्तित तामरपत्र अभिलेख में किया गया है स्रीगुप्त ने मगद के म्रग सिखावन में एक मंदर का निर्बान करवाया था तथा मंदर के खर्च के लिए 24 गाओं को दान में दिया था तो यहाँ से इस तरह से उल्लेक प्राप्त होती हैं के बारे में श्रीगुप्त का सासन काल जो है 275 से 320 पी तक माना जाता है स्रीगुप्त ने महाराज की उपाधी धारण की ती यह कोई बहुत खास इंपोर्ट लिंग लें कि वाद देख लेते हैं कि कुछ मैंने बता है समुद्र गुप्त और चद्न गुप जोती है इनसे ज्यादा को प्रश्न बनेंगे यह क्योंगे संस्तापक है इसलिए हो सकता इसलिए श्रीग अपने लगवगत तीन सो इसलिए में घटोदकच को अपना उत्रादिकारी बनाया था कि किसे बनाया था घटोदकच को प्रवावति गुप्त के पूना एबं रिद्पुर्ट तामरुपत्र अभी लेको मैं गुप्त वन्स का प्रतम राजा बताया गया ह क्योंकि उत्रादिकारी बताया तो यहीं से यह चीज में पता चलती है घटोदकच के उत्रादिकारी के रूप में चंद्गुपतु प्रतम 319 इसवी में गद्धी पर पैठा तो घटोदकच का कौन था यही था चंद्गुपतु प्रतम तब ही तो इनका नाम पढ़ा तो कभी-कभी दे दिया जाता तो इसलिए हमें से याद रखना होगा कि स्री गुपतु ने अपना उत्रादिकारी किसे बनाया तो घटोदकच को दूसरा नाम का था चंद्रुपतु प्रतम जो 3193 इसवी में गद्धी पर बैठा था गुपत वंस का प्रतम महान सम्राट महान चंद्रुपत प्रतम था शुर्वात कर था यहां से अच्छी योगशार की इसने महारादि दिराज की उपाधी धर्ण की है रखना क्या नाम था उनका कुमार देवी से शादी टी निश्वी कुलगी थी करने कुमार दिवी न से विवा किया था चंद्रकुप्त प्रिथम ने गुप्त समब्स चलाया था जिसका प्रिथम वर्स 26 फरवरी 320 से और 15 मार्श 321 तक था सक्संबत तथा गुप्त संबत के बीच लगबग 242 वर्स का अंतर रहता है चंद्रकुप्त प्रिथम ने 319 इसमी से 335 तक सासन किया इतना यार्ट तक सासन का टायम है 309 में गंदी पर बैठे थे उसके बाद में 35 बनी रही थे इसके बाद इनका पुत्र आता है शंतिक पुत्र को उत्त्रादिकरी बनाने के बाद संयास ले लिए जैसाएं को संयास साखार कर लेते हैं तो कौन आता फिर इसके बाद दाइता कि प्रियाग हारिषएंड ने प्रसस्ती लेक में समद्रू गपत्ग के विजय अब्यानों का ओलिए यह प्रस्तु भी यहां से इंपोर्टेड़ मैंता है कि इसने हरिशेंड ने ठीक है समद्ग अपने अपनी विजयों की घोषणा के लिए अस्व में यग संपन कराई थी किसके लिए अश्व में यग संपन कराई थे अपनी विजय की घोषणा के लिए तीन तरह की एक होते थे अस्व में राजसी और बाजपई कुछ कि इस तरह से राजसो यग होता था टिक है और भी यग है जब पढ़ेंगे वैसा आपको यूटूब पे जाएंगे तो सब कुछ बताया गया है पॉइंट टू पॉइंट हर्ट चीज को एक शब्द को बहुत अच्छे सेक्सपन किया है मैं सिर्फ यहां पर रिवीजन करा रही है आपका जैसे अपका टाइम खराब ना हो कम टाइम है अपका पूरा हिस्टी कराने वाली हो आके देखते हैं समध्गुप्त के सिक्कों पर और वीडा सरण यह चाइपरकार की मुद्ड़ के मुद्रा सब्से लोग प्री है यह जो यह आए गर्वली जो है अबसे माने चाहती है सबसे लोग प्री है श्रीलंका के राजा मेग वर्वनने कुछ उपहार भीज़कर समुध्र गुप्त से गया आप में एक बहुत मंदर बनवाने के लिए अनुमती मागी थी कहां के राजा थे स्रीलंका कि हो सकता आप से पोचे दाए कि किसे देश के राजा ने समुध्र गुप्त से परमीसन भारती इतिहास में समद्र गुप्त को क्या कहा गया है आप सभी जानते हैं बहुत इंपर्टेंट प्रश्न है कई उबार पर पर पूछ गया है तो भारती इतिहास में समद्र गुप्त को भारतिय नेपॉलियन के नाम सो जाना जाता है समद्र गुप्त को सो युद्धों का विजेता भी कहती है इसे कवी राज की उपाद दान की थी यानि कि समद्र गुप्त को कवी राज भी कहा जाता है तो राम गुपने अपनी धुर्व देवी को एक अथ्या चारी सके हातों में समर्प्र कर दिया और जब योगि रजा के सामने इसा को कर दिया अगर अच्छे राजा होते शबयां चन्द गुफ्तियां की तरहां तो टक्कर होती। मुकाबला होता पराबर का लेकिन उन्हों अपनी विभी को समर्फर्ण कर दिया उसके सामने क्या होता है कि फिर राम गुप्ति की हत्या कौन कर देता है चंद्रुगुप्धुथी कर देता है इनका इनका भाई होता है है चंद्रुगुप्धुथी थीन सो पचतर इस भी में गद्धी पर बैठता है चंद्रुगुप्धुथी ने विक्रवादि धान की यह उपढ़े पूचा जाता है कि चंद्रुप्धु दितिये शकों पर विजय प्राप्त करके शकारी कहलाने लगा यह भी प्रस्ट पू देवराज तथा देवगुप्धु के नाम से भी जाता है किसी नाम जाते हैं कोई किसी नाम से पोगारता है कोई किसी से ऐसे एतिहासमें के लिए अलग अलग नाम से जाना जाने लगा चंदर अप्रवाबती विवा वाकाटक नरिष्ट रुद्र सैंज से गिया कि चंदर अप्रत्य शुरूप से वाकाटक राजी को अपने राजे में मिलाकर अपनी दूसरी राजदानी मनाया किसे अप पर करो कि इसने इसके दरवार मैं 9 रतने थे चंदगत्तिय इक दरवार में काली र्यद्स जो कि कवी अनाटक कार थे आरिवड़ जो कि नफ्साटर वैज्ञानिक tua विग्यानिक यह Mikasa ब्रह्मगुप्त यह भी नचातव ग्यानिक थे नर्वंतरी एक चिकट सकते और अमर्सी यह आप इनकी दर्बार में नवरतने थे चेनियात्री फायान के बात करें तो चंद्रगुप्त के समय में भारत आया था मैं महरोली सिला लेक से जानकारी प्राप्त होती हिए चन्द्रगुप्त के बारे में चंड्रगुदिया के बाद कुमार गुपत महेंद्रा दित्या राजगद्धी पर बैठा ने कुमार गुपत का नाम क्या रखा था शक्रा दित्या किसें रखा था हुए इसांग ने जो कि चंद्र गुदितिय के बाद में गधी पर बैटा था नालंदा विस्विदर्ग संस्तापक कुमार गुप्ति था बयाना म्रिद भाण्ड से कुमार गुप्त की करीब 623 मुद्राइं मिली है कहां से बायाना मृद्वान चे 623 मुद्राइं मिली हैं कुमार गुपत कि मायूर शेली की मुद्राइं विशच मेहतक वोड़ा हैं किसकी है ऐए कुमार गुपत की कुमार गुपत को अपने शासन के अंतिम समय पुस्यमित्र जाती हैं के विद्रो का सामना करना पड़ा है तो कुमार कुप्त ने 415 ऐस्वी से 425 तक सान किया इनके भी टाइम पिर ठीक टाखी राय च्छा राय पंद्रा से पच्पन तक बने रहते हैं कुमान गुप्त के बाद चार सो पच्पन एश्विल में इसकंद गुप्त भी इंपोर्टिन इंधे पर बैठता है इसकंद ने विक्रमादितिया की पादि दारन की ठीके किसके पादी एक तक चंद कुप्त दिती ने विक्रमादितिके पादी ली थी और ये इसकंद्गुपते हैं इन्होंने भी ठीक है तो आप इसे याद रखना इसकंद्गुपत ने गिरिनार परवत पर इस थे सुदर्शन जील के पुर्णुद्धार का कारे कारे गवर्नर परंडर्थ के पुत्र चक्रपालित को सोपा था किसे सोपाता चक्रपालित को सुदर्शन जील जो बनी हुई है कहां पर सुदर्शन जील आप बताएंगे इसका पूर्ण धार अनुसमें करवाए था चंद्गुपत के सासनकाल में होडों का भारत पर आक्रमन हुआ था यह बहुत इन्पोर्टेट किसके काल बिए होडों का आक्रमन हुआ था तो इसकंद्गुपत के स्वाध ताइमुपत को को मिस्तम लेग मैं शक्रोपम है क्या कहते है एए शक्रोपम औजोना हड़ा भी लेक के स्ष्णी परिछिप्त निकाएए क्या कहा गया है इसकंदकुत को कहूम स्तम लेख में सक्क्रोपम और जूना-गडवी लेक में सिरि परीषिप्त ब्रक्षा कहा गया है गुर्ण हивает के वी सब्सक्र přाधा rock's paper ने चल्शान व्ह बन्यूंस को इस चाहुत चाहर् सो तर्साठ तक्सासन किया इसके इसके बाद सोतेला भाई का नाम था पूरुगुप्त नहीं पस देख लिजी अब तो वह गदी पर बैठता है पूरुगुप्त ने स्री बिक्रम की उपादी धारन की इसने नैसे छार सो सर्सड से चार सो शेटर तक सासन किया कोई मतलब नहीं है आगे देखते हैं पूरु गुप्त के बाद नर्सिंगुपत कुमार गुपत वइननी गुपत बहनुंगुपत कुमार गुपता थिया विश्नत गुपत इतने सारे यह लेकिन प्रताप पे सम्राप बढ़िया जो अच्छा राजा योग कहें तो इसकंद गुप्त के बाद फिर कोई भी इसके वंज में नहीं आया अंतिम वही था फिर तो यह चोटी मोटी दिनों कोई अपना इतिहास में खास नाम दर्श नहीं करा पाई तो हुनुका इति हुनुका दितिया आक्रम कौन होता है वो भानु गुप्त के टाइम में होता है गुप्त काल में राजपद बंसानु का सिद्धान पर आधारित था बंसानु का चलता था क्या राजपर्जो गुप्त सम्राथ नियाई नियाई सैना दीवानी विवाग का प्रदान होता था कौन गुप्त सम्राथ ग गुप्तकाले रानियों को परमभटारिका रागी तथा महादेवी उपाधियां दी गई है गुप्तकाल में राजा के तुलना किस्य की गई है गुवेर वरुन इंद्र और यम्राज इंसे गुप्तकाल गुप्तकाल में प्रांतिय प्रिशासकों को कितने वर्सों के लिए पांच वर्सों के लिए निक्त किया जाता था गुप्तकाल में नगरु का प्रिशासन नगरु का प्रिशासन होता है वो नगर महापाली का द्वारा चलाया जाता था गुप्तकाल में बूराजेसु कुल उत्पादन का एक बटे चार्ण से एक बटे छे बाग तक होता था कितना था गुप्तकाल में अगर भूराजुट की बात की जाए तो की मोषूं नाय enthusi को मुखुत करने में नां नत्यां न किया था सदी होने का प्रतम प्रमान! ऐस वी 2023 के भानूकट का नम पड़ा था, था BHANU! गुप्त के एरण अभी लेग में मिलता इसलिए भानु गुप्त जो है थोड़ी से इंपोर्टन हो जाते हैं क्योंकि तो भानु गुप्त का एरण अभी लेग है और दूसरा इनके टाम में हुडों का दूसरा आकरमन हुआ था गुप्त सासकों का विक्तिगत धर्म वैस्णम धर्म था क्या दर्म था लोगों का शिव के अर्दनारिचवर रूप की कलपना इवन शिव पारवती की एक साथ मूर्थियों का निर्माण सबसे पहले गुप्त काल में ही आरम हुआ था शैव एवं वैस्णम धर्म के समनवे को दर्साने वाले भगवान हरीहर की मूर्तियों का निर्माण गुप्त काल में ही हुआ था इसका शैव एवं वैस्णम धर्म के समनवे समनवे को दर्साने वाले भगवान हरीहर के मूर्तियों का निर्माण गुप्त काल में हुआ था तुरिमूर्ति पूजा ऑंतरकत ब्रह्मा विश्णु महेथ तुरिमूर्तिक पूजा all together मूर्ति के त्रिमूर्ति देव यही है ब्रह्मा विष्णु महेश तो इनके पूजा जो है कहां से आरम होती है गुप्तकाल से आरम मानिगाती है कि गुप्तकाल में चार शेव संप्रदायों का प्रचुलन था कौन-कौन से थे शेव पासुपत कापालिक काला मुख अब यहां पर सिर्फ को नाम दे रखें लेकर आप चैनल पर जाकर विजट करते हैं इसके जानकारी चाहते हैं तो आपको सब कुछ बतायागा है कि से कौन थे पस उपत कौन थे क्या करते थे कैसा अंकराया जान था का पालिक का क्या वेज़ भूसाती किस तरह से रहते थे क् विचारों सम्वतारी बारे तो आप देखना चाहें तो चैनल पर जाईए और अच्छे सर्च करके ढाल दीजिए उआ पर दर्म के बारे में कि सहिद सम्वतार से जोड़ी में हुए था यह बसुबंधु असंग और दिगनाथ गुप्तकाल में मंदिर निर्मान कला का जन्म हुआ था सारनात में बैटो हुए बुद्ध की मूर्थी अवर सल्तान गज्र में तामी की मूर्थी गुप्तकाल की बुथ मूर्थी आ यहानि कि साहनाथ में जो फदकी मूर्ती है में खड़े हुए उठावी बुद्द की मूर्ती है और सुल्तान गर्श तामें बुद्द्द की मूर्ती कि जैन है ठीक है कि अजोनता के चेत्र ने कि दिरस्टी से के चेत्र टक्षी निक सब्सक्राइक बिसमे प्रिटम इसना रखते हैं निद्यश्चा कि गुफा संख्या सोला में उताइब वृ शनतकि तकनी राजकुमारी का चितर पर संसनी नहीं है 17 इह अजणता के और 10 संपव यह जयनकोफन को दे रजें के आप слगया एक रखनी ओसक्तल्स पॉच्छन तो सत्रा में क्या उन्यख माद्क saliva अजन्ता के गुफाएं बहुत धर्म के महायान साखा दो साखा थी ना हीना महायान एक और थी बज़ रहे हैं लेकिन बहुत इंपर्टन नहीं थी कि दो बहुत फैली थी चार दरफ अजन्ता में कुल 29 गुफाओं में सिर्फ छह हैं चैप घुफा संक्या एक दो नो दस सोला सत्रा यह वह गई हैं अपर दो तिन चैप आजन्ता अब गुफा संक्या 16 और 17 गुफ्तकाल संब्द देते हैं जो में अभी पढ़के आईएं 16 और 17 यह दोनों जो हैं बताइंगे कि किस काल से संबंदेत हैं फिलालापिनाजालिजी 16 15 यो सब्सक्राइए गुप्तकार अब्सक्तार पर इस्तित बिंद पर्वत को काड कर बागा की गुफाय बनाई गई इन गुफ्भाओं को 1818 इस में जंडर फील्ड नेको जा था गुप्तकाल में भारत के पूर्वी कौन सा था तो यह ताम लिप्टी ना दे करके भडूच दे तो यह पूछा गया क्वेश्चन इसलिए थोड़ा फोकस करके बता रही हूं तो हो सकता इस बार भडूच ना पूछ आजा को ताम लिप्टी रख दिया जाए आपको पता होना चाहिए कि सबसे बड़ा बंदर का ताम लिप्ट था पस्म तट पर तो पूरी ताम पर ती तरह हो जाएगा पर शांच UP कि अजिए अधिके यूरपी भाशा में अनुवाधित प्रिथम भाetty गरंथ रहतीं ता में अभी इंख्यान शाकूंत एग्धास है समें यूरपी भाशा में अनुवाधित प्रिथम भ ि डूक है कि चांऊ के सनसार के सरवादी प्रस्वरत गरंथ बाइवल के बाद दूसरे स्थान के बाईवल की बाद गुपत्रफार में विश्ना सवरुवाने की ती गुप्तकाल में आय का मुक्य साधन भूराजसु ही था ज्यादा तर टाइम से में देखते हैं तो यहीं बना रहा था सुरुगात में सिकार करना फिर पर सुपालन करना फिर वेवसाय करना इस तरह से दीमेदीम करके इंप्रूमेंट होता गया इनमें और यहां पर आके गु में कौन सा कर चल रहा कौन सा टेक्स लिए जाता हमसे गुप्तकाल में संस्कत्र रास्ट वासा बन गई थी गुप्तकाल में उच्छिक्षा का करना नारंद था इस बेरी इंपॉर्टेंट कुस्चिन प्राचिन भारत के इतिहास में गुप्तकाल का वही महतु है जो यून इतिहास में पैरी क्लियन युका है ठीक है इसमेद ने गुप्तकाल के तुलना बिटिस इतिहास के ऐली जाब बैता इस्टूर्ट के कालों सी किये गुप्तकाल को भारती इतिहास का स्वर्ग युक कहा जाता है इस इस लान को थोड़ा अच्छे सपढ़ लीजिए कि गुप्तकाल के सरवाधिक लोग्त्रिय देवता विष्णू थी गुप्ता एंपायर है देखिए कहां से किस तरह से कितना फैला हुआ था काफी जगा में हैं तो मैंने बता है कि आपको डीप में अच्छे पढ़ना डेटिल में जाकर जान करें चाहिए हिस्ट्री के आपक कौन सा राजा साजाग बना यह सब चीज है वहां आपको अच्छे बताई गए ठीक है चलते हैं अगली पॉंट पर और यह रचना अई है तो हरी सेंट ये किस चेत्र सब्वंदित हैं यह हैं कभी थे एक और इनकी जो प्रसद क्रती है और प्रयाकप्रसथि से फेहमस हुए थे फिक है बराव मेर यह किस चेत्र में खगोलविक ज्ञान में उनकी रचना है ब्रहत सहीता बर रुची यह व्र चपड़क जो हैं जोतिश विद्या सास्तरी है तो जोतिश सास्तरी है अमर सींग के बात करें शब्द कोश रचना तो अमर कोश सब्दा बली टीक इनकी रचना यह क्रतिका हैं कालिदास की बात करें तो यह नाटक और काव यह दोने ही कार्य थे इनकी अभिज्ञान से कुंत ट्रीद्ट की एनकी बहुत सी इंपोर्टेंट्ट वुकसां और की अनकी रच्ना की इनाओ शंकु वस्तो उपला से संब्द गोदेते हो पूछ लिया जाता है तो थोड़ा से नहीं आद रखें आगे दिखती है गुप्त कालीन मंदिर मंदिर इसमें इंप्रटेंट इसमें इंप्रटेंट इनने तो अच्छे से पढ़ लिजिए दिमागों बठा लीजिए पॉत अथिखरी किसे तो विश्णु मंदिर जो है वो टिग्वा तहुपका यह जबलपूर MP मंदिश में तेग्वा सिब मंदिर जो बना हुआ है वह भूम्रा भूम्रा काहां पढ़ता नागोद MP में यह वी पारवाथी मंदिर दिखतार निचना कुठार नाम से बीतरगां मॉस्ट इंपर्टेंट अन्पर्टेंट यह टीक है जहां से यूपी में लक्षमर मंदिर सिर्फ पूर्चतिस गड़ अब थोड़ा सा पोछे जाने लगा है का लतना नहीं विश्णु मंदिर उदायगिरी मादर प्रदिस में और श्रिव मंदिर खोग में इसका मतलब गुप्त कालीं ज्यादा से ज्यादा मंदर जो हैं मंदिर प्रदिस्क में हैं जैसे कि दोनों मतल तिग विश्णु मंदिर हो गया श्रिप मंदिर यह एक श्रिप मंदर भूमरा में और यह खोग में है को यह निसापना में में एंपी में टीक है तो यह इस अब सब से इंपोर्टें जो मैं आपको बता दिये वीतर गाह और यह तो है ही है इसके लावा थोड़ा सा भी याद रखें पता चले कि इन्हें छोड़के जो और ही पुछ लिया जाए तो इसलिए आपको दो बार देखेंगे इसे पर इसकी पीडियो पडलेंगे आपको याद हो जाएगा इसका जितनी मंदिर है कहां कहां किसी स्थान पर है है इसकACE है साहित्य पितिहासकार प्रावल मुषर्वडन क्या है दो मुद्रा रक्षास इस ने लिखी है विश ना ने किवर्ड़न क्या है एस पुस्तक में होना कि और है कह दूर कुत मुद्रक शगराँ ससमानीत बताई किसमें मुद्रा राक्षश में देवी चंद्रगुप्त ये विश्रागद्थ कि इसमें क्या किया नों रहा और दृब स्वामनी की विवागा का वर्ण किया जमिए पढ़के आये ते दृब स्वामनी राम गुपत अपने दृब स्वामी बीवी को समर्पिक कर देता है अज़ा के पास नहीं है तो इन लोगों की लब स्टोई अपने जुरू हो जाती है किस के चमंद्र गुपत की और दुर्व सामनी के तो यह दोस्य ब्याव कर लेते हैं तो उसी की बारे में देवी चनुगुप्तम नाम से पुस्तक लिखी विश्रागदत्तन है इसमें किया कहा नहीं है अगनी मित्र और मालिविका की प्रेयम कता हैं यह से दूसरी है इनकी अभिज्यान सकॉंतलम यह दुश्य है तो पंध्रां बड़ा फोकस किया क्या क्या आध्य विक्रमर्वंचिय विक्रमोर्म से वन्षियम तो इसकी एक काली दास किसे नहों ने पुरूरवा और वर्शी पुरूरवा वर्शी की प्रेयम कता विक्रमौर वस्धाक की बहांस की क्या है is सब्न वास without इस्समें क्या है इसित पूस्तब में इसमें देरह का वहांस विद्धा और ठत्धandaap क था ये भी दो अरेक्टर थे उन इसमें क्या है इसका विश्वर्डन जो है इसमें ब्रहाम्मण चारुदत तथा गणिका बसंत सैना की कहानी है इसमें मरत्ष कटिकम नहीं ठीक है यह सभी इंपर्टेंट है इसलिए आप सभी को याद कर लें हो सकता है कोई भी बुक्स पूची दी जाए काली दास की विश् पूलिज दिखते हैं मेलेक क्याक उन तो यह अविलिग की नाम दे रहे हैं है किस टाइम में कौन सा ओविलेक आयता है उप यह सां सकंगक कर यह कोई अब लिएक है कि को देखते हैं मुली को हाती गुंफा बलिख हाती गुंफा फिलिच घ्रविल के वार्वल के अंतों कलिंग नरेश कलिंग के राधा थे खारविल यह जूनागड गर्णार में मापका अभी लेक है जूनागड अभी लेक यह वन शासक है रुद्रदामन इन्होंने अभी लेक खुदबाया था नासिक अभी लेक कब का है साथ वहान टाइम का है और कि सासक की देन है यह गोतम ब बल्ष्री की है गोतमी फुतर बल्ष्री प्रियाग इस्तमलिक अभी पढ़के आए गुप्त बंसका है और किसने यह किसका लेक ही यह समधू गुप्तिका एहॉल अभी लेक का है अभी इंपर्टेंट मैं बता देती है आपको यह इंपर्टेंट है इसमें जूनागड है इस नासिक प्रयाग एहॉल मनसौर सभी इंप्पर्टेंट है तो एहॉल में क्या है तो पुल के संदिय का जो है इहॉल अभीलेग और पुल के संदिय जो है चालुक के बंसे संब्धिन है यह शोगरमन राजा कौन से टाइम के थे मालौ वंसे हैं इनका विलेक जो है मनसौर पति हार वंसके इनका घूलेक लगय करफ इसकंद गुप्तंस से हैं और इनका भी बीत पड़ाता अमने बेतरी और जो नगर अविलिए तो यह सभी राजा हो गए कौन से राजा कोन सा वी लेक है अरण से राजा किस वंसे समझद रखते हैं तो खार्विल करनलिंग नरेस खार्विल स्थे रुद्रदामान ये वन थे कोत्मी पुत्रवलसरी शाथवान वन्सके ते समुद्र गुप्त गुप्त वन्सके पुलोकेशन दुतिय चालुक के वन्सके ये शोबर्वन मालवा भोज जो है प्रतिवार और इसकंद गुप्त भी अभी पढ़ा था यह भी अपके गुप्त बंसे हैं ठीक है और इनके सभी अभी लेक हो गए जिनने आप दो किन बार पढ़िए बार बार तब को यहाद हो जाएगा अगला पॉंट देखते हैं अपना चलके अगला क्या रह गया है अब यह नहीं पढ़ा ठीक है बीत रही अब यह जूना गड़ा फुर्वी लेख गुपत इसकंदीग अब यह विजय सेन जो सेन वन्स के हैं देव पढ़ा विदीक यह पकर इसमें बहुत इंपनी नहीं लिकिन अब लास्ट रह गया सही अब देख लें तो देव पढ़ा बीलिए है सेन वन्स के राद विजय सेन का चलिए लिखते हैं तो आज की क्लास तो आई थिंग कंप्लेट हो चुकी है तो बस आप से रिक्वेस्ट करूंगी कब पढ़ाई में लगे रही है टाइम को बेस्ट ना कीजिए कमफर्ट जोन में जाने कुई मतलब नहीं है कर उन्हें पढ़ाई स्टार्ट किए तो कंटि आपके आने वारी होंगे प्रेट के लाब ऐसा तो है नहीं कि अपने इसी का फॉम अप्लाई किया होगा तो डिटिल में सबको चैनल पर जाकि कोई सब्जेक्ट देखना है तो अब टेटिल में जाकि अच्छे से देखिए आपको रिवीजन करना है तो रिवीजन आपे श